ये है दिल्ली दर्पण।
यदि वो इस मामले में एक भी गवाह पेश कर दे या वो खुद ही खुद ही अपने किसी भी व्यक्ति को मानती है उसकी कसम खा के बोल दे कि ये हुआ है, मैं स्वीकार कर दूंगा, मैं जेल चला जाऊंगा। बहन जी, अपने मन और अंतरात्मा की आवाज़ से बताना आप कि क्या आप सही हैं? क्या ये जो सारी बातें आप बता रही हैं ये घटना घटी है? एक परसेंट भी घटी है? मतलब ये बड़ा अच्छा तरीका है, कोई झूठे आरोप लगा दे और आप जमानती ढूंढो। मतलब ये जो मामला ना बुरा है, महिला का सील भंग करना, महिला को बंधक बनाना, महिलाओं से गाली गलौज करना, महिलाओं को छेड़खानी करना, ये मामला गलत है। महिलाओं से अश्लील बात करना, मामला होता ना मर्डर का, सुनो मामला होता ना मर्डर का, मैं चार जमानती लेके जाता। महिला के साथ छेड़खानी में भाई जेल जाना पड़ेगा, जेल जाएंगे।
नमस्कार, दिल्ली दर्पण टीवी देख रहे हैं आप, मैं हूं राजेंद्र स्वामी। रोहिणी से एक ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आई है। यहाँ के पूर्व विधायक हैं राजेश गर्ग, उन पर यहाँ के मौजूदा जो विधायक हैं उनकी पत्नी शोभा विजेंद्र ने छेड़छाड़ का आरोप लगाया था दो हज़ार चौदह में, दस साल, और अब उस पर एफ I R दर्ज हुई है। कई स्टेज से होते हुए मामला अब ये कोर्ट में फिर सामने है। इस वक्त हमारे साथ राजेश गर्ग जी खुद मौजूद हैं। राजेश जी, कब ये जानकारी में आया, जो latest सम्मन आया है उसमें आपको क्या कहा गया है?
मेरे पास सम्मन तो कल ही आया है, कल मतलब बारह अप्रैल को सम्मन आया, जिसमें जो रोहिणी के माननीय न्यायाधीश है रोहित कुमार, उन्होंने मुझे बुलाया है बाईस अप्रैल को कोर्ट में पेश होने के लिए कि आपके खिलाफ ये एक शिकायत मिली है, उसमें आपको आना है। इतनी बात है।
नहीं, थोड़ा सा जानना चाहेंगे आपको, क्योंकि क्या ये मामला राजनीति का है, ऐसी बात इतनी यहाँ कहाँ तक पहुँच गई? क्योंकि जितना मैंने सुना है आप कॉलेज के टाइम से ही एक दूसरे को जानते थे।
नहीं नहीं, आ, जो ये मैटर है शोभा विजेंद्र वर्सेस राजेश गर्ग, शोभा जी को मैं जानता हूँ, कॉलेज टाइम से जानता हूँ, उन्नीस सौ तिरासी चौरासी पिचासी हम इकट्ठे ही एक ही बैच में थे दिल्ली यूनिवर्सिटी के। जानकारी तब से है, लेकिन ये मामला जो उन्होंने मेरे खिलाफ जो कंप्लेंट की थी जब मैं एम एल ए था,
क्या हुआ था वही जानना चाह रहे हैं हम थोड़ा।
एक्चुअली जब मैं एम एल ए बना तो मैंने इनका एक कम्युनिटी हॉल है एम सी डी का, उसे बुक कराया था सुंदरकांड के पाठ के लिए। लेकिन जब वहाँ गए तो उन्होंने वो खाली नहीं किया, तो पता लगा कि मैडम संपूर्णा की ये संस्थापिका हैं, अध्यक्ष हैं शोभा जी। तो जब खाली नहीं किया तो हमने पुलिस में रिपोर्ट कर दी। पुलिस ने आके कोशिश की खाली करने की, खाली नहीं किया तो हम वहाँ धरने पर बैठ गए।
मतलब पुलिस की मौजूदगी में। और हमने हाँ हाँ M C D M C D के जो डिप्टी कमिश्नर थे मिस्टर चेरियन, वो भी आए थे, बाकी लोग भी आए थे।
हाँ, कोई मुझे मुझे भी याद है काफ़ी political drama हुआ था। हाँ
हम बैठ गए, हमने नारेबाजी भी की कि ये हमें दिया जाए, लेकिन इन्होंने नहीं दिया। बाद में शोभा जी आई और इन्होंने आकर हमारे वर्कर से कहा सुनी हुई, हॉट आर्गूमेंट हुई और उसके बाद हम चले आए, हम अपने घर चले आए। लेकिन ये अपने घर न जाके थाने पहुंच गई और इन्होंने एक कंप्लेंट दर्ज कराई थी उस ज़माने में, लेकिन वो कंप्लेंट तो डिसमिस हो गई थी क्योंकि पुलिस ने एफ I R की नहीं। तो एक सौ छप्पन तीन में ये रोहिणी कोर्ट में गई थी, जो मुझे जानकारी है, वहाँ डिसमिस हो गई दो हज़ार पंद्रह में। अब ये क्या मामला है, मुझे इसके बारे में जानकारी डिटेल नहीं है, लेकिन मामला वही है।
नहीं, इसमें जो भी ऑर्डर हमने पढ़ा है इसमें लिखा है कि प्राइमा फेसी आप पर ये धाराएं बनती हैं, तो ये डायरेक्शन है उसके अंदर कि आपको वहाँ पर पेश होना है।
ये ऑर्डर तो मैंने जब ये मेरे को सम्मन आए तो मैंने ये डाउनलोड किया है वहाँ से, कोर्ट की वेबसाइट से, कोर्ट की जो वेबसाइट है, तो उसमें मैंने ऑर्डर पढ़ा जिसमें माननीय जज साहब जो हैं रोहित कुमार जी, वो कह रहे हैं कि मैंने जो कंप्लेनेंट है डॉक्टर शोभा विजेंद्र, उनको सुना, उनकी बात को सुना और उन्होंने जो एविडेंस दिखाए हैं उनसे मैं सेटिस्फाइड हूँ। और प्रीमा फेसी राजेश गर्ग के ख़िलाफ़ सेक्शन बहुत सारी लगा दी हैं, सेक्शन जो लगा दी हैं, हाँ इसमें वन फोर्टी थ्री, वन फोर्टी, हाँ ये सेक्शन लगा।
काफ़ी धाराएं धाराएँ पाँच सौ छः भी इसके अंदर हैं, तीन सौ चौवन के साथ साथ। थोड़ा सा मैं बताना चाहता हूँ कि धाराओं में एक सौ तैंतालीस, एक सौ सैंतालीस, तीन सौ चौवन, तीन सौ बयालीस, पाँच सौ छः, पाँच सौ नौ और एक सौ उनचास सौ I P C की धाराएँ लगी हैं इन पर। ये तो बहुत गंभीर धाराएं, मुझे लगता है कि शायद जमानत भी इसमें आपको लेनी पड़ेगी। अब
नहीं नहीं, जमानत तो सभी धाराओं में लेनी पड़ती है। जमानत लेना या श्योरिटी देकर वो जब कोर्ट का सम्मान आ जाता है, हम तो कोर्ट का हर ऑर्डर का सम्मान करेंगे, क्योंकि लॉ अबाइडिंग आदमी हूँ, ज़िंदगी में कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे कि समाज को या किसी भी जीव को उसको नुकसान हो। ना कभी ऊंचा बोला, ना कभी गाली दी। और पहली बार जब दो बार जो मैंने आज सारे ऑर्डर निकाले हैं तो उसमें जो जज साहब थे अभिलाष मल्होत्रा, उनके जजमेंट में है कि ऐसा कोई मामला नहीं बनता है। जो मौके के गवाह हैं, जो पुलिस है, जो एम सी डी है, उनके जो बयान हुए या जो भी हुआ उनको देखते हुए उन्होंने डिसमिस कर दिया। अब ये डॉक्टर साहिबा, क्योंकि विजेंद्र गुप्ता एम एल ए हैं भाई, पहले काउंसलर थे ये, जब इन्होंने मुकदमा ये कंप्लेंट की थी तो उस समय ये भी निगम पार्षद थी,
आप भी विधायक थे।
मैं विधायक बना था प्रभु के आशीर्वाद से, तो इनको ये सूट नहीं किया, तो ये किसी न किसी मामले में फंसाना चाह रही थी। और मैं आज भी इनका सम्मान करता हूँ कि मेरे जैसे व्यक्ति को कोई याद नहीं करता, केजरीवाल ने पार्टी से निकाल दिया जो कि अपन ईमानदारी से काम करना चाहते थे, लेकिन ये याद करती है।
बुरे हिसाब से करे, लेकिन याद करती है।
याद तो आप भी करते हैं, हम देखते हैं आपके अपने चैनल पे कई वीडियो आपने ऐसी डाली हैं जो चर्चा का विषय बनी है खुद, और इस बात से भी ज़्यादा हो सकता है वो आओ तो।
नहीं नहीं, देखो मैं मैंने एक भी वीडियो में आप मेरी दिखा दे कि मैंने कोई गलत भाषा का इस्तेमाल किया हो, नारी सम्मान ना किया हो, कोर्ट को माननीय ना माना माना हो। मेन बात तो ये है कि जब इन्होंने प्रचार किया कि राजेश गर्ग के खिलाफ ऐसा ऐसा हमने कर दिया है, अब आप ये देखो, यदि किसी व्यक्ति के खिलाफ महिला का सील भंग करने का आरोप हो, महिला को अश्लील मटेरियल दिखाने का मामला हो, महिला को गाली देने का मामला हो, महिला के साथ बदतमीजी करने का मामला हो, महिला को आप जो धाराएं लगी हैं, महिलाओं को घेर कर रोकने का आरोप हो, जब ऐसा आरोप परिवार में आता है तो मेरे बच्चे क्या सोचेंगे, मेरी माँ क्या सोचेगी, मेरा भाई क्या सोचेगा, मेरी घर में क्या स्थिति होगी, मेरी समाज में क्या स्थिति होगी, आप ये मान सकते हैं ना। तो मैंने उस वीडियो के अंदर केवल ये दिखाया था, लोगों को बताया था जी जो ये ये मामले थे वो माननीय कोर्ट ने इनकी जो पिटीशन थी उसको डिसमिस कर दिया। इतनी बात मैंने करी और तो मैंने कुछ कहा ही नहीं। आप बता दो मैंने उस वीडियो में या वह पब्लिकली या कभी भी, या शोभा जी खुद ही बता दें कि मैंने उनको भाभी जी के अलावा कभी कुछ कहा है? हमेशा सम्मान से मिली नहीं मिली है। इवन इस कंप्लेंट के बाद मुझे दस बार वो प्रोग्राम में मिली है, मैंने हमेशा नमस्कार किया है। कभी उन्होंने जवाब दिया, कभी नहीं दिया, कभी मुंह बना के चली गई। उनके पति मेरे पास आए, डोनेशन चाहिए जी किसी काम के लिए, मैंने दिया। भाई एम एल ए है और यदि मेरे पास वो आ गया है किसी मदद को मांगने तो मैंने डोनेशन दिया उनको।
नहीं, देखिए, एक महिला अगर इस तरह का कोई आरोप लगाती है तो ये भी एक बहुत कम देखने के में आता है कि वो खुद निगम पार्षद रही हैं, पूर्व विधायक की पत्नी हैं और वो इस तरह के आरोप लगा रही हैं। और आप लगातार नहीं नहीं हाँ विधायक की, सॉरी क्षमा, विधायक की पत्नी है और आप पर आरोप लगा रहे हैं।
पूर्व विधायक की पत्नी नहीं है, विधायक की पत्नी है, विधायक की पत्नी है।
मामला राजनीति का है या फिर वो जो एक कम्युनिटी सेंटर जिसको लेकर के आप अक्सर वहाँ पर धरना प्रदर्शन भी आपने किया, आरोप लगाया कि वो घेरा हुआ है।
मामला मामला जो मुझे लगता है ना कि मैंने लोकायुक्त में केस किया था, उसमें जो संपूर्णा नाम की जो संस्था इन्होंने बनाई है उसका पहली बात तो उनका रजिस्ट्रेशन इलीगल है, ये मैंने शिकायत की थी। उसमें जो फाइल किए गए एफिडेविट है वो झूठे हैं, वो कोर्ट में सिद्ध हुए। उसके बाद एम सी डी से साठगांठ करके इन्होंने वो जो जगह कम्युनिटी हॉल की जो कि रजापुर गांव के लोगों के लिए है अलॉट करवाया मेंटेन करने के लिए, लेकिन उस पर अवैध कब्जा किया हुआ है, अवैध कमरे बनवाए, और तो और उसके साथ में जो पार्क है उस पर कब्जा कर लिया। ये तो उसको एज ए फार्म हाउस इस्तेमाल करते हैं। तो इस बात का मैंने विरोध किया था।
लेकिन जिस घटना का ये जिक्र कर रही है उसमें ऐसा कुछ नहीं है। ये तो अपनी एक होता है ना अपनी,
अब तो आमना सामना भी होगा कोर्ट में शायद।
हाँ भी जो एफ I R तो दर्ज नहीं हुई लेकिन मुकदमा दर्ज हो गया। वो ये हुआ है मुकदमा एक्चुअली जो केस में जो कॉग्निजेंस लिया है माननीय कोर्ट ने, वो सी आर पी सी की दो सौ के अंदर लिया है।
कोर्ट ने,
उसके अंदर उन्होंने कॉग्निजेंस लिया है, उनको लगता है कि मामला ठीक है, सुनने योग्य है, तो शोभा जी आएंगी।
सुनने ही हो गया।
और मैं आपके माध्यम से कहता हूँ स्वामी जी, आपके चैनल के माध्यम से, यदि वो इस मामले में एक भी गवाह पेश कर दे या वो खुद ही खुद ही अपने किसी भी व्यक्ति जिसको वो मानती है उसकी कसम खा के बोल दे कि ये हुआ है, मैं स्वीकार कर दूंगा, मैं जेल चला जाऊंगा।
तो कोर्ट में लिखा है, वो कह रहे हैं कि प्राइमा फेसी ऐसा लग रहा है कि साक्ष्य हैं,
अब मुझे नहीं मालूम ना कोर्ट में क्या दिखाया है, मेरे पास तो कोर्ट से खाली ये एक सम्मन आया है, मुझे नहीं पता ना इसके इसका मतलब।
हाँ। सम्मन आया आपके पास।
इसमें लिखा है राजेश गर्ग वर्सेस शोभा विजेंदर, और जो ऑर्डर मैंने डाउनलोड किया उसके अंदर उसमें लिखा है जी जज साहब उससे कन्विंस हैं। अब उन्होंने क्या तो बयान दिया, बयान के साथ क्या पेश किया, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगाए, कौन कौन से गवाह पेश किए, वो तो कोर्ट में जाने का तो मालूम होगा। लेकिन मैंने जो बात कही है, मैं सब कुछ त्याग दूंगा यदि वो इस मामले को का एक परसेंट भी सबूत दे दे, एक परसेंट, सौ की नहीं बात कर रहा मैं। ये चैलेंज है उसको, शोभा जी को, विजेंद्र गुप्ता जी को और बी जे पी पूरी को और मोदी जी को खास तौर से, कि आपके पार्टी के एम एल ए विजेंद्र गुप्ता की पत्नी इस प्रकार से एक सामाजिक व्यक्ति को बदनाम करने के लिए उस पर झूठे मुकदमे कर रही है।
थोड़ा दुख होता है इस बात से लेकर के कि इतने पुरानी जानकारी है आपकी, एक ही क्षेत्र में रहते हैं, आप भी राजनीतिक व्यक्ति रहे हैं, विधायक रहे हैं, वो भी विधायक रहे हैं, और मामला इस कदर पहुंच जाए और इस इस तरह की धाराओं में पहुंच जाए तो थोड़ी चर्चा के साथ साथ दुख भी तो होता होगा ना आप, आपको तो विशेषकर।
<laughs> देखो देखो दुख वुख तो अब दुख वुख तो होता नहीं है।
अच्छा
दरअसल पता है समाज में हो क्या रहा है, आदमी अपने दुख से दुखी नहीं है, दूसरे के सुख से दुखी है। वो इस बात को लेके परेशान है कि एम एल ए बना और एम एल ए सिर्फ छोड़ दी, लेकिन बेईमानी नहीं करी। ये मनी मनी को गलानी होती है और हमने हेरा फेरी भी करी सब कुछ।
अच्छा, वो अक्सर मैंने आज दिन में बात भी की थी उनसे, आ, वो कह रहे हैं कि पता नहीं क्यों पीछे पड़े रहते हैं, ऐसी ऐसी वीडियो डालते हैं, क्या हो गया है, मानसिक संतुलन खो बैठे हैं।
भाई मैंने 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 भाई मानसिक संतुलन तो ये जो पब्लिक आपका चैनल देखी है बताएगी भी खोया है नहीं खोया है। मैं तो वही फक्कड़ हूँ, आप मेरे घर आए हैं, मैं घर के बाहर जो पार्क है उसमें आपसे बातचीत कर रहा हूँ, और जब ऑन रिकॉर्ड आदमी बात करता है ना तो वो बाद में मुकर नहीं सकता, क्योंकि आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं शोभा जी को मेरी भाभी है और बहन भी कह सकते हैं, क्योंकि जो बड़े व्यक्ति की बीवी होती है उसको भाभी कहना बड़ा गलत होता है। गरीब की जोरी सबकी भाभी, तो कहीं बुरा ना मान जाए, मैं बहन जी बोल देता हूँ उसको, ठीक है भाई, समर्थवान है।
ठीक है, तो अब क्या क्या कहना चाहोगे बहन जी को आप आखिर में थोड़ा सा?
तो मैं मैं केवल ये कहूँगा उनको कि बहन जी अपने मन और अंतरात्मा की आवाज़ से बताना आप कि क्या आप सही हैं, क्या ये जो सारी बातें आप बता रही हैं ये घटना घटी है, एक परसेंट भी घटी है? क्या ये बात सच नहीं है कि आपने पिछले बीस बाईस सालों से रजापुर गांव के लोगों के जो पितर हैं, जो उनके पूर्वज हैं, महाराणा प्रताप के नाम से बने कम्युनिटी हॉल में अवैध कब्जा नहीं किया हुआ? किया हुआ है आपने। लेकिन होता है ना, मियाँ भय कोतवाल तो डर काहे का। मियाँ जी आपके पहले पार्टी के अध्यक्ष थे, उससे पहले निगम पार्षद थे, फिर आप निगम पार्षद बन गई, बाद में एम एल ए बन गए हैं। जहाँ आपने कब्जा किया हुआ कम्युनिटी हॉल पर, पार्क पर, अब तो आपके मियाँ जी ने भी कब्जा कर लिया वो अपना वो बना के office, M L A office. Park में ऑफिस बन सकता है क्या? लेकिन भाई साहब माफ़ करना, अपन तो बहुत छोटे से आदमी हैं, थोड़ी सी पेंशन आती है, सबकी दुआ से बच्चे सेट हो गए तो जीवन आराम से जी रहा हूँ ना।
चलिए, अब तो शायद जमानत लेनी पड़ेगी, तो उसकी भी तैयारी कर ली होगी आपने क्या?
भाई जमानत वमानत, मैं तो जमानत जमानत के लिए जाऊंगा नहीं कोर्ट के अंदर। मैं नहीं, प्रोसेस है, यदि जज साहब को मेरे पे श्योर,
ये तो प्रोसेस है, जाना तो पड़ेगा। अगर अगर जेल नहीं जाना है तो जमानत तो लेनी पड़ेगी।
भाई कोई जमानती आ जाएगा अपने आप कोर्ट में, मैं किसी को अपने मुंह से बोलूँगा नहीं मेरी जमानत कराओ, नहीं बोलूँगा, नहीं बोलूँगा।
ये क्या बात कह रहे हैं आप?
मतलब ये बड़ा अच्छा तरीका है, कोई झूठे आरोप लगा दे और आप जमानती ढूंढो। मतलब ये जो मामला है ना बुरा है, महिला का सील भंग करना, महिला को बंधक बनाना, महिलाओं से गाली गलौज करना, महिलाओं को छेड़खानी करना, ये मामला गलत है। महिलाओं से अश्लील बात करना, मामला होता है ना मर्डर का, सुनो मामला होता है ना मर्डर का, मैं चार जमानती लेके जाता, महिला के साथ छेड़खानी में भाई जेल जाना पड़ेगा, जेल जाएंगे।
अगर कुछ लोग आए खुद से, नहीं जी हम राजेश जमानत देंगे,
भाई कसम खाता हूँ किसी को नहीं बोलो मेरी जमानत कराओ। कोई कराने आया या जज साहब ने मेरा कहा भी नहीं मैं आपको अपनी सिक्योरिटी में छोड़ता हूँ तो ठीक है, जेल जाने को तैयार हूँ। अच्छा ना वहाँ बहुत सारा, मैं नहीं लगाऊंगा एप्लीकेशन, पक्का बता रहा हूँ।
एप्लीकेशन नहीं लगाएंगे आप?
और आप दिखा देना अभी ये आ गई बाईस तारीख को, दूर नहीं है। मैं एप्लीकेशन नहीं लगाऊंगा, ना मैं जमानती लेके जाऊंगा, ना मैं जमानत के लिए बोलूँगा। जज साहब को लगता होगा कि हाँ इसको जमानत की ज़रूरत है, यदि मेरी श्योरिटी मानते होंगे तो ठीक है। हाँ एक बात और बताता हूँ आपको मैं, क्योंकि एक दो मैटर और हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट के या जो D S I D C के थे, तो उसमें जज साहब, इन्हीं जज साहब ने हमारे केस ट्रांसफ़र कर दिए हैं एम एल ए कोर्ट में। तो मैं उस समय एम एल ए था, ये केस यहाँ सुना ही सुना ही नहीं जा सकता, क्योंकि एम एल ए के खिलाफ तो आप एम एल ए कोर्ट में जाओ ना।
जाओ। और मैं तो जेल इसलिए भी जाना चाहता हूँ यार, वहाँ वो केजरीवाल, मनीष सिसोदिया और वो बाकी सारे भ्रष्ट नेता मिलेंगे ना, जिस
अच्छा, क्या पता वो अलग अलग हो, आप मिल पाएंगे।
अरे वो सब मुलाकात हो जाती है, वो रिक्वेस्ट करो सारे काम हो जाते हैं।
हाँ,
मैं तो कई बार नहीं, गिले शिकवे दूर नहीं होंगे, भ्रष्ट तो भ्रष्ट है।
क्या पता गिले शिकवे भी दूर हो जाए वहाँ।
जो बात मैंने दो हज़ार चौदह में कही थी वो सारी घटनाएं घट रही हैं। उस समय आप मीडिया के लोग मानते नहीं थे, आप कहते थे नहीं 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 बेकार की बातें। अब आप ही कह रहे हो हाँ वो केजरीवाल भ्रष्ट है, मनीष सिसोदिया भ्रष्ट है, हेरा फेरी हुई है। तो देखते हैं जेल में वो क्या करते हैं। हाँ मुझे डर है कहीं पिटवा ना दे, जो सरकार उनकी है, अभी भी चीफ मिनिस्टर है भैया, वो भी देखेंगे।
अच्छा,
शोभा जी के लिए कुछ भी सहने को तैयार है, वो हमारी बहन है, हम उसके लिए जेल भी जाएंगे यदि वो सेटिस्फाई होती है तो हम जेल जाने को तैयार हैं।
अब जेल भी जाएंगे उनके लिए।
लेकिन झूठ ना बोलो भाभी जी, सॉरी बहन जी, भाभी भी बहन ही होती है, माँ भी होती है भाभी, ये आपके माध्यम से कह रहा हूँ मैं। उनको भगवान सद्बुद्धि दे, कोर्ट में सही बात पेश करे। क्यों अपना टाइम ख़राब कर रही है, क्यों मेरा टाइम ख़राब कर रहे हैं इस घटिया राजनीति के लिए। राजनीति करो, समाज सेवा करो, लेकिन घटिया राजनीति मत करो। शोभा जी हाथ जोड़ रहा हूँ।
चलिए, तो राजेश गर्ग जी साफ साफ कह रहे हैं कि जो एक जिस तरह के आरोप लगे हैं उसको वो बहुत व्यथित इसको कह सकते हैं कि मैं इसके बाद खुद जमानत के लिए कोर्ट में एप्लीकेशन नहीं लगाऊंगा। अगर जज साहब छोड़ दे तो ठीक है। तो जो इनके तेवर बता रहे हैं, जो इनके अब क्योंकि कोर्ट में मामला है तो एक बहुत रोचक ये मामला मोड़ पर पहुंचने वाला, खासकर रोहिणी वालियों वा, वालों के लिए। और इन तमाम आरोपों पर खुद शोभा बजिंदर क्या कहती हैं, हम उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे अगर वो कैमरे पे आने को तैयार होती हैं तो। Rajendra Swami, Delhi Darpan T V.
Latest खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल या फिर लॉग ऑन करें W W W dot Delhi Darpan T V dot com. खबरों की कवरेज और विज्ञापनों के लिए संपर्क करें।